नमस्कार साथियों, makefuture चैनल में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आपको मालूम होगा, चारों तरफ एक ही खबर चल रही है। अभी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अरुणाचल के पहले greenfield airport का क्या किया है, इनॉग्रेशन किया, उसका उद्घाटन किया है। तो मोगेम्बो महाराज का मेरे पास मैसेज आया व्हाट्सएप पे कि ये greenfield airport क्या होता है ये तो बताए कोई, तो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। I hope आपका भी यही प्रश्न होगा। और देखिए, आज मोगेम्बो महाराज नहीं आए हैं, वो आपसे गुस्सा है क्योंकि आप लोग चैनल को देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। तो सबसे पहले जाके सब्सक्राइब बटन दबाइए। तो देखिए, जैसा कि आपको मालूम होगा, 19 नवंबर को, मतलब आज ही के दिन, अरुणाचल प्रदेश के पहले greenfield airport का क्या किया है, उद्घाटन किया है माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। इस एयरपोर्ट का नाम आप देख सकते हैं, डोनियो पोलो एयरपोर्ट इसका नाम है। ये कहाँ पे है? तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर में है, होलांगी जगह पे। ठीक है, अब आप देख सकते हैं कि इसका फाउंडेशन स्टोन जो है वो 2019 को रखा गया था और आज इसका उद्घाटन कर दिया गया है। और ये आप देख सकते हैं, जब इसका फाउंडेशन स्टोन रखा गया था तो construction of greenfield airport at Hollongi, जिसकी अपन बात कर रहे हैं, और इनॉग्रेटेड रेट्रोफिटेड Tezu airport का उस समय इनॉग्रेट किया गया था। अब अपन बात करते हैं, देखिए तो एयरपोर्ट क्या है, फर्स्ट greenfield airport है अरुणाचल प्रदेश का। अब ग्रीनफील्ड और ब्राउनफील्ड दो शब्द चलते हैं, ग्रीनफील्ड और ब्राउनफील्ड, मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। तो ये जो एयरपोर्ट है ये 690 एकड़ में बना गया है और इसकी कॉस्ट मोर देन 640 करोड़ है। और आप देख सकते हैं इसमें सारी मॉडर्न सुविधाएं हैं, पूरी मॉडर्न बिल्डिंग बनाई गई है। मॉडर्न सुविधा का मतलब क्या होता है, तो देखिए आज क्या समय चल रहा है, पर्यावरण का क्या हो रहा है, डिग्रेडेशन हो रहा है, अपन को पर्यावरण को भी बचाना है और अपन को क्या है, सारी तकनीक से रिलेटेड जितनी भी नई टेक्नोलॉजी होती है वो एयरपोर्ट में लगानी पड़ती है, सेंसर्स लगाने पड़ते हैं, इस तरीके की अनेकों टेक्नोलॉजी होती है। और बेसिकली मेन फोकस ये रहता है कि अपन ऐसे एयरपोर्ट, ऐसी बिल्डिंगें बनाए जो कि पर्यावरण के अनुकूल हो। जैसे आपने सुना होगा ग्रीन बिल्डिंग का कॉन्सेप्ट चलता है, तो इसकी बिल्डिंग भी बहुत मॉडर्न है। इसमें एनर्जी एफिशिएंसी को प्रमोट किया गया है। कैसे प्रमोट किया एनर्जी एफिशिएंसी को, तो रिन्यूएबल एनर्जी का उपयोग किया गया। रिन्यूएबल एनर्जी मतलब सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, इन सबको रिन्यूएबल एनर्जी कहा जाता है। इनका उपयोग करने से क्या होता है, जो आप बिजली प्राप्त करते हैं वो कोयले से आती है और कोयला क्या करता है, कहीं ना कहीं पर्यावरण में क्या है, हानिकारक गैसों को निकालता है, CO2 को निकालता है, जिससे आप देख रहे हैं पर्यावरण हो रहा है, प्रदूषण हो रहा है, प्रजातियां विलुप्त हो रही, कई जानवर विलुप्त हो रहे हैं। तो इस तरीके से यदि अपन रिन्यूएबल एनर्जी का उपयोग करेंगे तो अपन क्या करेंगे, सोलर एनर्जी से बिजली बनाएंगे और सोलर एनर्जी की से जब बिजली बनती है तो उससे पर्यावरण को कोई हानि नहीं होती और मानव जीवन भी क्या होता है, सुदृढ़ होता है और पूरी जैव प्रजातियों को क्या होता है, फायदा होता है। और देख लीजिए यहाँ पे रिसाइकलिंग, रिसाइकलिंग ऑफ रिसोर्सेज की भी सुविधा है। जो आपके रिसोर्स बचेंगे, जो कचरा बचे, कोई भी चीज बचेगी, उसको रिसाइकल कर से दोबारा यूज कर लिया जाएगा। और आप देख लीजिए पो-, डोनियो पोलो एयरपोर्ट जो है वो थर्ड ऑपरेशनल एयरपोर्ट है अरुणाचल प्रदेश का, मतलब 3 एयरपोर्ट हो गए अरुणाचल प्रदेश में और पूरे नॉर्थ ईस्ट रीजन में टोटल 16 एयरपोर्ट हो गए हैं, टोटल 16। अब आप देख सकते हैं 1947 से 2004 के बीच में आप देखेंगे तो सिर्फ नाइन एयरपोर्ट बनाए गए थे नॉर्थ ईस्ट में, लेकिन in a short span of eight year since then the Modi government ने अब क्या किया है, बिल्ट सात एयरपोर्ट कर दिए नॉर्थ ईस्ट में। तो आप देख सकते हैं इतने साल में एक इनका कहना है कि नौ एयरपोर्ट बनाए थे और आप इतने से स्पेन में क्या है सात एयरपोर्ट और बना दिए मोदी गवर्नमेंट ने। अब अपन बात करते हैं ब्राउन फील्ड और ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट की। तो देखिए जैसे फॉर एग्जांपल आपने क्या है, आपको अपना घर बनाना है, मकान बनाना है, आपने, आपके पापा ने, किसी ने भी कभी मकान बनाया होगा, तो आपने क्या किया, सबसे पहले जमीन खरीदी होगी, उसके ऊपर मकान बनाया होगा, या हो सकता है बना बनाया नया मकान लिया होगा। तो जब क्या होता है पूरी चीजें नई होती है, मतलब आपका लैंड भी नया है, आपने डेवलपमेंट भी नया करा है, सब कुछ नया है। लेकिन एक और चीज होती है जिसको कहा जाता है, जैसे आपका पुश्तैनी मकान है, पहले से बना हुआ है, लेकिन अब खराब हो गया, अब आप उसको तोड़वा के फिर से बनवाएंगे। तो जो आपका नया मकान था, पहली जो मैंने एग्जाम्पल दिया है वो कहलाता है ग्रीन फील्ड, जिसमें सारी चीजें शुरू से शुरू की जाती है, एकदम नया बनाया जाता है। और ब्राउन फील्ड क्या होता है, जिसमें जो एग्जिस्टिंग मकान था उसमें सुख सुविधाओं को बढ़ाया जाता है, उसको और अच्छा किया जाता है, उसका डेवलपमेंट किया जाता है। तो अब आप देखेंगे development work is carried out in where prior work has been done, मतलब पहले काम हो चुका था, लेकिन आप यहाँ पे देखेंगे is never use, there is no need to rebuild और डिमोलिश एन एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर, मतलब यहाँ कोई जरूरत ही नहीं तोड़ने की, क्योंकि यहाँ एकदम नए से लैंड लेके बनाया जा रहा है। तो I hope आपको समझ आया होगा। अब आप देख सकते हैं ग्रीन फील्ड ब्राउन फील्ड में इन्वेस्टर could construct new, मैंने आपको बताया एकदम नया बनाया जाएगा, ये रीडेवलप होता है, पहले से जो कंपनी चल रही थी उसको खरीदा और उसमें फिर से क्या किया, विकास किया। इसमें ज्यादा टाइम लगेगा, आप शुरू से घर बनाएंगे, शुरू से घर बनाने में कई साल लग जाते, इसमें बने बनाए में कम समय लगेगा। इसमें क्या होगा, क्लीन अप कॉस्ट नहीं होगी, इसमें क्लीन अप कॉस्ट होगी। तो इस तरीके से चीजें होती हैं। अब अपन और बात कर लेते हैं, तो जो अपना एयरपोर्ट है इसका जो नाम है वो वहां के ट्रेडिशन और रिच कल्चरल हेरिटेज को दर्शाते हैं। कैसे, देखिए उनका हो सकता है कल्चर में भगवान को मानते हो, सन को मानते हो, मून को मानते हो, कुछ भी मान सकते हैं आपके कल्चर में। तो देखिए सन का मतलब होता है डोनियो और मून का मतलब होता है पोलो, तो ये उनके कल्चर को दर्शाता है। अब आप देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश पहला एयरपोर्ट है with a runway of 2300 metre, मतलब ये पहला एयरपोर्ट बनाया गया है जिसका रनवे कितना है 2300 मीटर। रनवे क्या होता है आपने देखा, जिसमें प्लेन पहले नीचे से चलता है और फिर उड़ता है, तो जो एयरपोर्ट में जहां से प्लेन जितनी जगह पे चलता है उसे रनवे कहा जाता है। और इसमें क्या है, suitable for landing and take off of Boeing 747 and one of the largest passenger aircraft, मतलब ये सबसे बड़ा पैसेंजर एयरक्राफ्ट को भी यहाँ लैंडिंग कराई जा सकती है और यहाँ से उसको उड़ाया जा सकता है। अब आप देखेंगे पांच एयरपोर्ट है नॉर्थर्न ईस्टर्न स्टेट में, उनके नाम दिए मिजोरम, मेघालय, सिक्किम, अरुणाचल और नागालैंड। और Nagaland have been have seen flight take off for the first time in 75, 75 साल में पहली बार उनके यहाँ से फ्लाइट टेक ऑफ की थी नागालैंड से। अब I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मोगेम्बो महाराज आपसे गुस्सा है, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.